सेना में खाली अफसरों को भेज देना, उनके बेटों को भेजो, मंत्रियों के बच्चों को भेजो। जैसे चार साल की नौकरी सरकार ने करी है तो चार साल हर मंत्री के बच्चों को भी भेजो, देश के हर नौजवान को फौज में चार साल के लिए भेजो, उससे हमें कोई ऑब्जेक्शन नहीं होगा। खाली किसान के और जवान के बच्चे रह गए कि फौज में मरने के लिए। और हम धरना जब तक देकर रखेंगे जब तक सरकार हमारी संगतियों को दूर नहीं करेगी। हमारा ज़मीन आसमान का फ़र्क जो है डाला है सरकार ने पैसा दे करके, उसकी संगतियाँ जब तक दूर नहीं होगी तो हम लोग यहाँ धरने पर ही बैठे रहेंगे। हमने कसम खाई है कि हम यहीं मरेंगे, यहीं जिएंगे, यहीं रहेंगे जब तक सरकार हमारी संगतियों को दूर नहीं करेगी।
नमस्कार, मैं ब्यूटी गिरी और आप देख रहे हैं JANHit AWAZ. पिछले 146 दिनों से पूर्व सैनिक JANTAR MANTAR पर धरने पर बैठे हैं। मांग एक ही है कि अधिकारियों को ज़्यादा और हमें कम क्यों है, बराबरी का मांग है। और इस मांग को लेकर ये 146 दिन हो चुके हैं, आज लगातार धरने पर बैठे हैं, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हो रही है। इनसे बात करेंगे। सर, 146 दिन हो गए हैं, क्या कुछ मतलब आपको कठिनाई आ रही है, कोई सुनवाई हो रही है?
अभी जो वेटरियन सेक्शन बना हुआ, हमारी कमेटी बना हुआ है, वो मतलब उसके सटीक जवाब दे सकता है। बाकी सरकार का मर्जी है वो कब हमें दे दे। हमारी काम है हमारी डिमांड को आगे रखना।
हम्म।
बाकी हम अलग-अलग जगह से अलग-अलग आदमी आए हुए हैं। मैं आसाम से आया हूँ, कोई जम्मू कश्मीर का है, कोई कहीं का है। सभी का डिमांड है जो ये विसंगतियों को दूर हो, जल्दी से जल्दी दूर हो, सरकार इसको संज्ञान ले ले।
अच्छा, कहाँ कहाँ से आए हैं आप सभी?
मैं तो खुद आसाम बरपेटा डिस्ट्रिक्ट से आया हूँ।
हाँ।
बाकी अलग-अलग आदमी अलग-अलग जगह
और भी हाँ, मतलब पूरे INDIA से यहाँ पर लोग एकत्रित हुए हैं।
जी। अ, INDIA की साउथ से, ईस्ट से, वेस्ट से, नॉर्थ से, हर जगह से आया हुआ है इस जगह पे बंदा।
हाँ। 146 दिन हो गए और आपका, आपके संघर्ष के और कितने दिन हैं, कब तक आप बैठे रहेंगे ऐसे?
ये तो सरकारी बता सकता कब हमारी संज्ञान ले लिया और कब हमें इस हमारी डिमांड को पूरा करे।
जी सर, आप कहाँ से आए हैं?
मैं गाज़ियाबाद से आया हूँ।
हाँ।
वैसे मैं दिल्ली में ही अभी रह रहा हूँ। मैं यहाँ पर जो है हर दिन तो नहीं, लेकिन हफ्ते में चार बार, छः बार, दो बार आता रहता हूँ। यहाँ पर जो है पूरे देश के सैनिक आते हैं, केरला के हैं, अरुणाचल के हैं, ये भाई साहब आसाम से आए हैं, ये पंजाब से आए हैं, यहाँ इनसे वो जे एंड के से आए हुए हैं, और जम्मू कश्मीर से लेकर के कन्याकुमारी तक के हर दिन यहाँ अलग-अलग जनता आती रहती है। यहाँ पर ज़्यादा आदमी आने का हमको परमिशन नहीं है, इसलिए हम उसी हिसाब किताब से आते हैं।
हम्म।
यहाँ अगर दस बीस ज़्यादा आदमी होते हैं तो हम उस दिन रुक जाते हैं, नहीं तो हम लोग लगातार ही आते रहते हैं। और हम धरना जब तक देकर रखेंगे जब तक सरकार हमारी संगतियों को दूर नहीं करेगी। हमारा ज़मीन आसमान का फ़र्क जो है डाला है सरकार ने पैसा दे करके, उसकी संगतियाँ जब तक दूर नहीं होगी तो हम लोग यहाँ धरने पर ही बैठे रहेंगे।
हमने आपने देखा होगा अभी परसों चौथ कितनी बारिश, कितना तूफान आ रहा था, लेकिन हम यहीं पर डटे थे। हमने कसम खाई है कि हम यहीं मरेंगे, यहीं जिएंगे, यहीं रहेंगे, जब तक सरकार हमारी संगतियों को दूर नहीं करेगी। हमें बड़ा दुख लगता है कि हमारे तो छोड़ो, हमारी जो विधवाएं हैं उनको दस हज़ार बारह हज़ार रुपये दिया जा रहा है, उससे क्या बच्चे पाल सकती है? एक अफसर की विधवा को जो है अठहत्तर हज़ार रुपये, एक हमारी विधवा को नौ हज़ार रुपये। उसका हस्बैंड की जान और उसकी अलग थी क्या? अफसर की जान में और जवान की जान में फ़र्क था। हम ये नहीं बोलते कि अफसर को ज़्यादा मत दो, उसकी पेंशन ज़्यादा है, उनको जो उनके अलाउंस बनते हैं वो ज़्यादा दो, लेकिन ये जो है गतिविधियाँ हैं, एक्सीडेंट केस है, डिसेबिलिटी का है, जवान का मरने का है, वो तो कम से कम जवान को बराबर मिलना चाहिए। आज एक चीनी बिकती है चालीस रुपए की, तो जो अठहत्तर हज़ार ले रही क्या उसको चार सौ रुपये मिलती है? उसको भी वही चालीस रुपये मिलती है। मेरा कहना यह है कि वो विधवा जो खा रही है उसको भी चालीस रुपये में चीनी मिल रही है। एक सब्जी लाने जाती है, आज टमाटर जो है दो सौ रुपये किलो है, क्या वो विधवा को नौ हज़ार वाली को नब्बे रुपये में दे देगा? नहीं देगा ना, उसको भी दो सौ रुपये में ही मिलेगा। तो वो चार बच्चों को आज की डेट में कैसे पालेगी? आज के हालात देखो कि देश कहाँ जा रहा है और हमारे साथ क्या हो रहा है। सरकार बोलती है हमने पैंसठ हज़ार करोड़ दे दिया, तो वो पैंसठ हज़ार करोड़ किसको दे दिया सरकार ने? अगर मेरे चार बेटे हैं, मैं सौ रुपये देता हूँ कि चारों बांट कर ले लो, और एक बेटा उसमें से सत्तर रुपये रख लेता है और दस दस रुपये उनको पकड़ाता है, तो क्या मेरा फ़र्ज नहीं बनता कि उनको पूछूं कि इनको कम क्यों दिए गए? ये तो सरकार का काम है ना, सरकार ने अगर उनको दिए हैं तो उनसे पूछना तो काम है ना।
कहते हैं कि वो अधिकारी जो है वो उनमें काबिलियत थी, इसलिए वो प्रमोशन लेके अच्छे पोस्ट के बाद रिटायर हुए हैं।
नहीं तो अच्छी पोस्ट लेकर के रिटायर हुए तो उनको उनका वो पेंशन दो ना उतनी, वो एक अलग हिसाब किताब है। मैंने जो बोला आपको समझ नहीं लगा शायद कि मेरा हाथ कट गया, मेरा पाँव कट गया, ये साहब एक कैप्टन साहब है, इनका हाथ कटा पाँव कटा है, इनको जो है ढाई लाख रुपए मिल रहा है, मुझे अठारह हज़ार रुपये मिल रहा है, तो ये कहाँ का इंसाफ हो रहा है? इसमें तो प्रमोशन की बात नहीं ना, इसमें तो जान की बात है। सबसे पहले आगे जाकर कौन लड़ता है? जवान लड़ता है। मैंने अरुणाचल में भी रहा हूँ, लद्दाख में भी रहा हूँ।
लेकिन रूल सारे जो, अ, मैनेजमेंट होती है, जवानों को कमांड देने का काम तो अधिकारी करता है ना।
नहीं तो अधिकारी करते तो अधिकारी के लिए भी उसकी जान के लिए जवान अपनी जान पर खेलता है उस अधिकारी को बचाने के लिए। अगर एक बैंकर में अफसर सो रहा है, रह रहा है, ऑफिस है, उसके ऑफिस के बाहर जो है मेरे जैसा जवान तैनात खड़ा होता है। सबसे पहले आप खुद सोचिए कि कौन मरेगा अगर गोली आएगी तो। गोली आएगी जवान खाएगा या अंदर अफसर बैठा हुआ खाएगा पहले? इसका तो आपको ही देखना है ना, सरकार ने देखना, हमने तो नहीं देखना ना। अगर आज जवान नहीं होगा तो अफसर किस पर कमांड करेगा? तो अफसरों को आप भर्ती करो बस, जवानों को मत करो। क्यों करते हो जवान को भर्ती? सेना में खाली अफसरों को भेज देना, उनके बेटों को भेजो, मंत्रियों के बच्चों को भेजो। जैसे चार साल की नौकरी सरकार ने करी है तो चार साल हर मंत्री के बच्चों को भी भेजो, देश के हर नौजवान को फौज में चार साल के लिए भेजो, उससे हमें कोई ऑब्जेक्शन नहीं होगा। खाली किसान के और जवान के बच्चे रह गए कि फौज में मरने के लिए और उनका हक ना दिया जाए।
ये तो ऐसा नहीं होता ना। मैंने पहले भी एक दिन कहा कि हम मरेंगे और जिएंगे ए वतन तेरे लिए। हम पैदा हुए हैं सिर्फ देश को लड़ने मरने के लिए, हमें मौत से डर नहीं लगता। हम दुश्मनों से नहीं डरते हैं, हम दुश्मन के आगे अपना सीना चौड़ा करके चलते हैं, दुश्मन को दबा कर रखते हैं। हमें ये नहीं है, ठीक है।
धरने के 146 दिन,
हमने सीखा है दुश्मनों से लड़ना, हमने सीखा है दुश्मनों से लड़ना। और आप घबरा रहे हैं रोशनी से, आप दुश्मनी से घबरा रहे हैं। अरे दुश्मनों के सामने जाना और मर्द का सीना दिखाना। हमें आज भी यहाँ पर अगर कोई बोलेगा, चैलेंज करेगा, कोई बोलेगा मरने से डरता है तो मेरे सामने आओ, मुझे गोली मारो, देखो मैं अगर आप पलक भी फलक दूंगा तो अपनी माँ से पैदा नहीं हूँ, मैं वो जवान हूँ। मैं उस समय सन तिहत्तर में भर्ती हुआ था जब देश को मेरी ज़रूरत थी। सेना में भर्ती होने के लिए ढूंढे जाते थे जवान, हम सीना चौड़ा होकर गए थे। और आज भी सेना के लिए अभी भी अगर बोला जाए तो जहाँ मैं नौकरी करके आऊँ वहाँ आज भी भेजा जाए तो मैं जाने के लिए तैयार हूँ, इतना दमखम रखता हूँ।
जाहिर तौर पर ये जवान है, सेना के जवान है जो बॉर्डर पर रहकर सेवाएं दे चुके हैं, तो डर और म-, गोलियों और मौत की डर तो इनमें है ही नहीं। सर 146 दिन,
डर नाम की कोई चीज़ नहीं है। मुझे मेरी औलाद की, मेरे बच्चों की कोई चिंता नहीं होती है। हमने जब कसम खाई है तिरंगे के नीचे तो झंडे के, हमने परिवार को भूल करके जाते हैं जब लड़ाई पर जाते हैं। ये नहीं है कि भाई मेरी बीवी बीमार है, मैं मकरा, वो अपने माँ बाप की औलाद नहीं होती है जो कि सेना में जाने के बाद और कमर दिखा कर आ जाएगा। हमने कभी आज तक कमर ना दिखाई है, ना दिखाएंगे, ना ही यहाँ पर दिखाएंगे। आज छः सीना ठोक कर हम आएंगे और तेईस तारीख को दिखाएंगे। हर फौजी आदमी को मैं यही बोलता हूँ कि JANTAR MANTAR पर तेईस तारीख को आओ और अपना सीना चौड़ा करके संसद का घेराव करो। हम मर जाएंगे उस दिन भी आकर के आपको दिखाएंगे, आप यहीं होंगे तो मैं दिखाऊंगा कि हम क्या करेंगे। उस दिन भी मनोज भाई थे, आप थे जिस दिन हमको ले जा करके कहाँ लेकर चले गए, जाफरपुर थाने में। बोला भाई साहब बैठो चाय पियो पानी। अरे पानी पीने थोड़ी आए हैं, हमको तो तिहाड़ जेल जाने के लिए आए हैं भाई, तिहाड़ जेल ले चलो, जहाँ फांसी देनी फांसी दे दो। कोई डराता है कि पेंशन बंद कर देंगे, अरे पेंशन तो पहले ही बंद कर दी, क्या बंद करेंगे, क्या डरा रहे हैं आप? हम किसके खिलाफ बोल रहे हैं? अपना हक मांग रहे हैं। हमारी जो बहन माए बहनें विधवा हो गई हैं, मैं उस समय बच्चा था जो विधवा हुई है।
तो क्या पूर्व सैनिक जो से, देश का सेवा कर चुके हैं वो अब जेल जाएंगे?
नहीं जेल जाएंगे तो हम जाने के लिए तैयार हैं। अगर सरकार कहती है कि इनको हक नहीं देंगे जेल में डालेंगे, अरे डालो ना, हमने तो फौज में भी रोटी पहाड़ों में खाई है, यहाँ जेल में बैठकर खाएंगे, डालो हमें। हमारे परिवार की हमें चिंता नहीं, हमें चिंता उन विधवाओं की है जिनके बच्चे चार चार रो रहे हैं, उन्होंने देश के लिए जान दी है, मरे हैं। आज वो जो है भिखारियों की तरह उनकी बीबियां जो है ना दरवाजे पर घूम रही है कि हमें नौकरी दे दो, कहीं किसी के घरों में काम कर रही हैं, कहीं फैक्ट्रियों में नौकरी कर रही हैं वो बच्चे पालने के लिए। उनके बच्चे आज सरकारी स्कूलों में पढ़ रहे हैं जा करके, उनको कोई फैसिलिटी नहीं है। फिर तो सरकार को ये तो सरकार ने देखना है।
146 सर 146 दिन हो गए हैं धरने के, क्या सरकार कोई भी संज्ञान ले रही है इस पर? कोई भी
नहीं, सरकार को सब पता चल रहा है, लेकिन हमारे बीच में ही कुछ लोग हैं जो गद्दारी कर रहे हैं, जो कि सरकार को उल्टा पढ़ा रहे हैं, हमारे को यहाँ उल्टा पढ़ाते हैं। ऐसे लोगों को अगर हिम्मत है तो आओ। अभी हमारा एक कपिल फौजी है, उसके बारे में बोलते हैं कि कपिल को हटा दो धरने से। वो अफसर हैं जो बीच में टांग अड़ा रहे हैं, एक सिपाही से वो डर रहे हैं। क्यों? आकर के यहाँ बात करो ना सामने आकर कपिल से। क्यों डरते कि हम कपिल से बात नहीं करेंगे? कपिल से बात करो आकर के। कपिल के एक सिपाही है, वो कोई नेता नहीं है, वो कोई भगवान नहीं है, लेकिन उसमें दमखम है। मेरी तरह वो चौड़ा होकर के यहाँ आता है, चौड़ा होकर जाता है। जिसको दमखम है वो आकर उससे सामने बात करो। मैं यहाँ खड़ा हूँ, मेरे से सामने आकर बात करो, भाई क्या कहना चाहते हो आप, धरना क्यों चला रहे हो, हम हमसे बात करो ना, धरना हटवा देंगे, वो करवा देंगे। ऐसा मैं सुनता रहता हूँ। मैं चार दिन पहले घर में था, मैं वो यही सब न्यूज़ देख रहा था कि भाई क्या हो रहा है, कहाँ पर ये नौटंकी चल रही है। अरे सामने आओ ना, क्यों नहीं आते JANTAR MANTAR में वो आकर बैठ जाते, धरना हटा दो हमारा, हिम्मत है तो आ जाओ, हम बैठे हैं यहाँ पर, हर दिन आते हैं, हमें कॉल करो, आओ हम आते हैं। देखो
आप 23 तारीख का बता रहे थे संसद का घेराव करने का क्या है?
बिल्कुल संसद में हमारे जितने सैनिक हैं देश से सब जगह से आ रहे हैं, गाड़ियां बुक हो रही हैं, रेल टिकट बुक हो रहे हैं, कश्मीर से कन्याकुमारी तक आ रहे हैं, अरुणाचल से लेके जो है बाड़मेर तक के सारे सैनिक आ रहे हैं। ऐसा नहीं है कि नहीं आ रहे हैं। हम बरसात से या मौसम से डरने वाले नहीं हैं, हम आएंगे और सरकार को दिखाएंगे हमारा क्या जनखम है या नहीं है।
तो संसद पे घेराव करना एक अ, कानूनी तौर पे वहां पे लाठी चार्ज हो सकता है, जैसे पहलवानों ने कोशिश तो की थी।
लाठी चार्ज हो सकता है, हमने कहा ना कि हम मरने के लिए तैयार है, लेकिन हम ऐसा घेराव नहीं करेंगे। संसद की रक्षा करने के लिए हम अपनी जान दे सकते हैं। संसद हमारा है, हम संसद के ऊपर हमला करने नहीं जा रहे हैं, अपना हक मांगने के लिए जा रहे हैं संसद में। संसद में हमने पहले भी जो है कितनी संगतियाँ बताई हैं, सब कुछ, कितने लेटर लगाए हैं, हर जगह पर हमने अपना प्रचार दिया है। हम ऐसे नहीं आ रहे हैं, पहले परमिशन लेकर के आ रहे हैं, शांतिपूर्वक जाएंगे धरने पर। ये नहीं है कि हम वहाँ पर लड़ने के लिए जा रहे हैं, ऐसा कोई वो नहीं है कि हमारे को जो है पुलिस सेना की वो नहीं है कि सैनिकों के ऊपर लाठी जाते ही बरसा देगी या पानी डाल देगी। हम सरकार के खिलाफ नहीं जा रहे हैं, सरकार से अपना हक मांगने जा रहे हैं। आज भी हम हाथ जोड़ के बोलते हैं, सरकार हमें आज हमारा हक दे दे, हमारा हिसाब किताब बराबर कर दे, हम आज हाथ जोड़ कर चले जाएंगे, सरकार का एहसान मानेंगे। 2014 में भी तो सरकार ने हमको दिया है ना, हम ये नहीं कह रहे सरकार ने नहीं दिया, सरकार ने दिया, लेकिन सरकार उनसे तो पूछे जिनको दिया है उन्होंने हमारे तक क्यों नहीं पहुंचने दिया। हमारे सत्तानवे परसेंट हैं, अफसर तीन परसेंट हैं, अफसरों को ही सारा मिल गया, कहाँ गया वो पैसा पैंसठ हजार करोड़? हमारी तो बात यह रखी जाए कि भाई हमारे जवानों को उनका हक क्यों नहीं मिला, बस।
इसके आगे मैं क्या बोलूं? वंदे मातरम, भारत माता की जय।
जाहिर तौर पर ये देश के जवान हैं जो बॉर्डर पर रहकर देश को सेवा देते हैं। डिसिप्लिन मेंटेन करना इनसे सीख सकता है कोई भी। अगर ज़्यादा लोग यहाँ पर इकट्ठा होते हैं तो ये अपने धरने पर कम से कम लोग आते हैं, क्योंकि यहाँ ज़्यादा लोगों की इकट्ठा होने की आदेश नहीं है। इस वजह से ये हर प्रकार की वो डिसिप्लिन मेंटेन करते हैं जिससे कि तमाम व्यवस्थाएं खराब ना हो। वहीं इनकी हार मानना भी, पूर्व सैनिक जो है वो बॉर्डर पर जो सेवा देते हैं वो हार मानना भी नहीं सीखा है, इसलिए ये शांतिपूर्ण तरीके से आने वाले तेईस को संसद का घेराव करने जा रहे हैं। वहाँ पर अपनी मांगों को रखेंगे, सरकार से अपनी मांगों को रखेंगे और क्या कुछ सरकार करती है ये आने वाले समय में पता चलेगा। कैमरामैन तौहीद के साथ ब्यूटी गिरी, Janhit AWAZ.